भगवान शिव का जन्म नहीं हुआ है तो फिर क्या है उनकी अवतरन कथा। अनुसार एक बार जब भगवान विश्णु और भगवान अहंकार से अभिभूत हो स्वय अनको श्रेष्ट बताते हुए लड़ रहे थे तब एक जलते हुए खंबे से भगवान शिव के जन्म की कहानी शायद भगवान शिव का एक मात्र बाल रूप वर्णन है इसके अनु इसकी मासूमियत से जवाब दिया कि उसका कोई नाम नहीं है इसलिए वेह रो रहा है तब भगवान शिव का नाम रूप रखा जिसका अर्थ होता है रोने वाला शिव तब भी चुप नहीं हुए इसलिए प्ढवान ने उन्हें दूसरा नाम दिया पर शिव को नाम शिव पुरान के अनुसार यह नाम पृत्वी पर लिखे गए थे। ब्रह्मा विश्णु जब स्रिष्टी के संबंद में बातें कर रहे थे तो शिव जी प्रकट हुए। ब्रह्मा ने उन्हें पहचाने से इंकार कर दिया। तब शिव के रूठ जाने के भगवान विश्णु ने दिव्यद्रिष्टी प्रदान कर ब्रह्मा को शिव की याद जब भ्रह्मा ने सरिष्टी की रचना शुरू की तो उन्हें एक बचे की जरूरत पड़ी और तब उन्हें भगवान शिव का आशिरवाद ध्यान आया अत्थ भ्रह्मा ने तपस्या की और बालक शिव बच्चे के रूप में उनकी गोद में प्रकट हुए